सेफशोप डिरेक्ट दोस्तों बात करूं सेफशोप से पहले की मेरा नाम अंजनी कुमार जहां समस्तिपूर से ही हूँ बहुत साधान पड़िवार में जनम हुआ पिताजी चीनी मिल में सरकारी नौकरी करते थे कुछ होस सम्भालने के बाद मेरा एडमिसन समस्तिपूर इसकूल में हो गया था मैं पिताजी के साध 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 से उस प्राइवेट इसकूल में जाता दूसरे कलास से पांच मार आधा तक मैं सरकारी इसकूल में पढ़ा आधा के बाद पिजा दिए साप सापना कर दिया चुकि वो रिटाइर कर चुके थे और आमदनी बिल्कूल खतम हो चुकी थी कि अब मैं तुम्हें उस इसकूल में नहीं पढ़ा सकता तो मैं अपने गाउं के अधारपूर इसकूल में सरकारी इसकूल में पढ़ने के लिए चला गया दिरे दिरे मैटिक किया मैटिक करने के दर्मियां आमदनी काफी कम हो गई पिताजी की चुकि उस एज में चले गए थे हम छे भाई बहन थे परिवार का चलना थोड़ा मुस्किल हो गया था तो इन्होंने जबाब दई हम सभी भाईयों को दिया कि भाई अब लोग तुमको कुछ करना पढ़ेगा इस परिवार ऐसे तो चल नहीं सकता तो मैं मेट्रिक में पढ़ता था और आठमा करास के स्टुडेंट को ट्यूसन पढ़ता था और पढ़ा करके पढ़ने का सिलसला खुश दिन तक चला इंटर किया लेकिन कुछ ऐसी मजबूरियां हुई जिसके बाद आगे किया परहाई मेरा हो नहीं पाया मैं बड़ा होता चला गया कुछ काम करता चला गया काम करने के दर्मियान मैं जब कहीं बाहर हमसे कोई पूछते कि आप कितने परहे लिखे हैं तो बड़ी सरम आती थी कि बेटा बोलता था इंटर और हम भी बोलते थे इंटर तो सोचे कि नहीं अभी जद बचाने के लिए तो एक सरकारी कॉले से मैंने पीएसी का डिगरी ले लिया अब कोई भी पूछता मैं बोलता मैं ग्रेजुएट हूँ उसके बाद कुछ दिन के बाद ट्यूसरे पनानी भी बंद हो गया एक कंपणी उस समय में तो लगा नहीं हमको लगा कि बहुत बईया कंपणी है उसमें मैंने जौइन कर लिया जौइन करने के साथ कुछ दिन के बाद वह कंपणी मुझे दोका दे दी और उस company में मेरे पास इतना liability हो गया और गाउं समाज और अपने यहां के तगादा की वज़ा से मुझे अपने घर को छोड़ करके मुझफर पूर जाकर के आटो चलाना परा आटो लेने की भी मेरी अकेले की आउकाद नहीं थी तो मैंने एक partner set किया और 13500 में एक दिगी कलाब हाजीपूर से आटो खड़िदा मुझफर पूर जाकर उसको चलाने लगा लगबक आठ महिना उस आटो को चलाया चलाने के बाद अचानक मेरे घर में एक function था जब मैं उहां से आया मुझफर पूर का सारा quarter का समान चोड़ी हो गया मैं उस आटो को लेकर के समस्ती पुरा गया कुछ दिन तक यहां चलाने के बाद लगा कि नहीं मेरे पिताजी का प्रतिष्ठा इसमें जा रहा तो मैं एक डॉक्टर के यहां compounder बन गया दोस्तों आज मैं बहुत खुस हूँ क्योंकि आज वाकई में यहां हूँ आज जो भी मेरा सरकिल जो पहचान मेरा मिला आज संजोक से हमारे डॉक्ट साब भी हमारे सामने बेटे हैं डॉक्टर यूएस प्रसाद तैंक्यू सर और मैं वहां compounder बन गया मैडम डॉक्टर स्रीमती मंजूला उनके यहां मेरा काम चलने दस साल मैंने उस काम को किया जहां मेरा काम था अपने compounder में injection और पानी लगाने के अलाबा कार साफ करना बच्चे को इस्कूल पहुंचाना घर के लिए सबजी लाना कभी गैस खतम हो जाए उसका इंतजाम करना और जब सारे compounder छुटी में घर जाते और डॉक्साब को पटना जाना होता तो मैं कार चला करके पटना जाया करता था जिन्दगी में कभी लगी नहीं मेरे घर में भी अपनी कार हो सकती है सपनों में मैंने सोचा नहीं दस साल तक मैंने उस काम को किया उसके बाद मैं एक nursing हम खोल दिया रोसरा में जा करके हलाके उसमें लाखों का नुक्सान हो गया चुकि दिन डॉक्टर साब के भरोसाब पर खोला वो डॉक्टर साब दगा दे गया उनका ट्रांसपर हो गया और जब दूसरे को बुला के लाए तो उनके साथ फिर कुछ चला नहीं लाखों का नुक्सान हुआ मैं वहाँ से वापस आ गया तो कुछ पिक अप, AC, मालबहा, गारी चलवाने का काम किया कहीं कोई काम करता चला जाता जितने उचाई पे जाना चाहता लेकिन उतने दलदल में मैं फस्ता चला गया और उसके बाद मैं L.I.C. को जोईन कर लिया L.I.C. जोईन करने के बाद मैं धीरे-धीरे L.I.C. में मेरी पहचान अच्छी थी चुकि डॉक्साब कहां कंपाउंडर थे और वहां से मेरा एक अच्छा सर्किल मिला था जब मैं बीमा एजेंट बना तो उस सर्किल का फायदा मुझे मिलने लगा और मैं L.I.C. में तेजी और तरक्की लेने लगा और उस समय में 2007 में जोईन किया था 7 साल अथक महिनत करने के बाद मैं लगाता DM कलो मेंबर बनता चला गया अपने लेविल के हिसाब से मेरी आमदनी 2014 में लगबग 50-60 रुपया महिने की थी अब मुझे लगा कि मैं तो करोर पती बन गया चुकि मैं वैसे परिवार से था अभी मेरे पिता जी सामने में मैं बैठे हैं इनका पेंसन महिने का 930 रुपया सात्मा बेतन लगने के बाद अब सोच सकते जिनका पेंसन 930 होगा उनकी आमदनी क्या रही होगी और इतना लंबा चौरा परिवार चल कैसे पा रहा होगा L.I.C. करता चला गया अच्छानक उसी दर्मियान मन में एक अजिब विचार आती थी चूकि साधी विया हो गया बच्चे बरे होते चले जा रहे थे हमेशा एक बात की चिंता सताय जा रहे थी इसका परहाई लिखाए का खर्च कहा से होगा बेटिया की साधी कहा सोगी बेटा अच्छा है इसकूल में पर कैसे सकता चूकि बिकल्ब कुछ था नहीं कहने को 50-60 महीने का LIC में आता अगर इस हॉल में कोई भी LIC यह विकारता होंगे वह बखो भी जानते होंगे कि उसमें रेनुवल कलेक्शन में कितना पैसा लगता कमिशन छोड़के काम करनी पड़ती तो पैसा बसता क्या देखने को आता लेकिन कुछ बसता नहीं था काफी मुश्किल से फैमली चलता था जब भी अपने सगे संबनी सरकिल के पास जाते दोस्तों अपने आपको हीन भरबना से ग्रसी समझते LIC में एक मोट साइकिल लोन पे LIC दे चुकी थी चुकि कलब मेंबर सीप का था हमेशा रात में कभी कभी निंद नहीं आती थी 12 बज़े 2 बज़े तक जिंदगी में आखिर हो क्या सकता मैं कर क्या सकता हूँ इसी दर्मियान हमारे जिंदगी में सेप सोप एक बरदान बन केर गया ही और वो दिन था 2 जनवरी 2014 दोस्तों जैसे ही मेरे ही घर पे आकर के मेरे ही कौपी का गज़े पर इस प्लान को दिखाया गया और जैसे ही मैंने प्लान देखा उसमें बताया गया यह बोले कि जिंदगी में एक बार कोई प्रोडक्ट लेना है दुबारा में कभी खरीदना है ने कभी बेचना है और आप यहां से कमा सकते हैं 10 सपता का 2 लाग मुझे में जितनी अपनी बुद्धी थी मैंने निगेटिव करना सुरू कर दिया लेकिन भाई सामने बाले हां तो ट्रेनिंग पूरा मिला रहा था पता चला नहीं 350 का फॉर्म उससे में चलता था मेरे से फॉर्म भरा लिया गया मैं उस फॉर्म को भर दिया सोचा चलो फॉर्म भरने के बाद मेरी मुक्ती मिल गई लेकिन नेक्स डे जैसे ही मैं तयार होके LIC कस्टमर के लिए निकला फिर सामने बाले आए जानना चाहेंगे कौन थे दोस्तो आज के डेट में सभी लोग उनके बारे में जानते बिल्कुल एकदम सुल्जे हुए बैक्तित आज उनकी वज़ा से आज अगर हमारे इस जिंद्गी में यहां तक लाने में 90% सफलता 90% क्रेडिट अगर किनी सक्स को जाता वो कोई दूसरे और नहीं हम सभी के दिनों पे राज करने बाले मिस्टर सतीस कुमार सर थैंक्यू सर थैंक्यू में हम फॉर्म बगएर भरते नहीं केबल LIC करना, उनको देना रसीद कटाना, मेरे डेरा पर रसीद पहुंचाना सारा कामून का था तो मैं उन्हें बोला कि हम आपके डर से इसको जोईन कर सकते हैं बाकि इस काम में मेरा कोई इंट्रेस्ट नहीं है इन सब टाइप के काम को करके आज तक किसी ने अपने जिन्दगी को बदला नहीं कागज पे करोरपती बिल्कुल बनना आसान है सर चुप चाप सुन रहे थे जब बोले डर सही सही ठीक है आप दे दो मैं जोईन कर लिया जोईन करने के बाद चला गया कल हो करके मैं सोचा चलो मुक्ती मिली मैं जब फिर तयार होके निकरने लगा कि एक और उससे उपर के रिंच जो भाई यहां तो एक सेक आते संजीव कुमार सर हमारे जिन्दगी में आये और सर आकर के अपना लैपटॉप खोले और कुछ-कुछ दिखाना सुरू कर दिये सारा उपर से जा रहा था उसमें एक चीज काफी अच्छी लगी सर की उस समय में बहुत दूबले पतले थे और इन पर देखी काफी फूल माला पर्रा इंद्राले के पोड़ा में ये एंकरिंग कर रहे थे हमको लगा अगर एक प्रोड़क्ट लेने से इतना मान समान मिले तो कुछ काम कर लेना चाहिए मैंने समती दिया कि ठीक है सर काम तो बढ़िया है तो सर ने हमें ट्रिपल आईडी समझाना सुरू कर दिया तो अच्छा लगा जोड़ घटाओ करके बता है कि मातर 4,500 देना है आपको तीन आईडी मिल जाएगा हम बोले ठीक है कर दिये बोले रुकिए पहले डारेक्टर साब से बात करनी परेगी कि अब आपका हो सकता है या नहीं और सर ने मुबाइल निकाला मेरे बरामदा से नीचे गया और फोन लगा दिया पता नहीं क्या-क्या बात किया उपर से आकर के पसीना पुस्ते बोले हाँ मैंने आपके लिए पहरी भी कर दिया आप टिपल आईडी ले सकते हैं वो तो बाद में पता चला कि सती सर को बली वो पेमेंट मत भेजिएगा दुबारा रजिस्टेसन करके टिपल लगा देना है लगाने के बाद काम करनी थी नहीं मैं काम करना छोड़ दिया काम करता नहीं था हर संडे और फ्राइडे जब भी लोग के माधम से हमें कॉल आता था कि आज आप आईए एक दमदार लीडर का टेनिंग होना है यदि आज आज आप इस टेनिंग को लेंगे पक्का आपके जिंदगी में बहुत बढ़ा परिवर्ता नाना सुरू हो जागा चोकि काम करना था नहीं मैं बोलता था पक्का आज आएंगे सर आज तो कोई काम है ही नहीं मैं आज आँगा आपके पास और मैं जाता नहीं था हर संडे के सेमिनार में बोलते थे कि आज एक ऐसे लीडर का क्लोजिंग होना है कि जिसे भी guest को लेकर के आप आएंगे पक्का उसकी DD मिलेगी DD मिलता बात यह मुझे जाना था नहीं और यह कुछ दिनों तक चलता रहा अचानक 26 जनवरी 2000 का एक समस्तिव में बहुत बड़ा प्रोडाम था और अविनास सर 24 तारी को सर का कॉल आया कॉल से बात बनी नहीं सर हमसे मिले और बोले कि अनजनी जी जिन्दगी में एक दिन आपको समय देना है इसके बाद ना आपको कभी करना है नकोई आपको कुछ कहेगा नहीं हम सोचे चलो जब एक दिन करना है और दूसरी बाँ जब यह स्टेशन मास्टर है सर हमारे पास आए इतने बड़े उम्र के आदमी है और हम LIC यह भी करता हैं अगर सर का हम बात मान के एक दिन समय दे देंगे तो कभी सर के पास LIC करने जाएंगे तो सर भी मेरा एक बीमा ले लेंगे तो मेरे जिंद्गी में एक बीमा बढ़ जाएगा मैं अब इस लोग में जिदर सतंद्र प्रसाद सर समस्तिपूर एउन पेलेस में परडाम को लेने आ रहे थे और जिस स्टाइल में सर का वहां इंटरी और सर की बात मुझे लगी लगा कि यहां से जिंद्गी सच में बदल सकता है दिन पर उस परडाम को देखा प्रोग्राम देखने के बाद कैस क्या लगा आज तक समझ में नहीं आया लेकिन 26 तारी के साम में सर का फिर कॉल आया कि अंजनी जी आपको बिहार सरीफ अगर आप चाहें तो मेरे साथ चलें चुकि ड्राइवर हम नहीं आने आ कार खड़ दें ड्राइवर मेरे पास है नहीं और आपको कार चलाने आता है सत दस लागा बीमा इनका पकाई तो फिक्स हो जाएगा और सर को जब लाइफ एस्टैल हुआ हम देखे सर की बात को सुने इनका मान समान देखे और ये तो हलका वाला समय सर का और हमसे बहुत भारी भारी था तो मन में सच में कुछ-कुछ होने लगा सोचे कि इनका तो बीमा को अब मोटिवेट करेंगे लाइसी के लिए अब बात करेंगे लेकिन आपको तो पताई है जब अपने हैं का एक गोल्ड आपको फार के रखता तो जब सर डाइमंड थे तो मेरा क्या होगा भाई हम लोग एक एस्टेपलाइजर जहां पूरा पावर हाउस पांचे घंटा सा पूरा गरम हो गया सर पताने क्या-क्या बोल दिये और हमारे एक अभिन मित्र थे जब भी इसको जोईन किये थे उनको बोले थे कि भाई आप जोईन करिए बहुत बढ़िया काम है तो दो-चार लोग हमको नेगलेट कर दिये थे जिनको भी बोले कोई जोईन मेरे से किया नहीं सब बोलता था यह सब फसने फसाने का काम है अंजिनी जी बड़े मुश्किल से अपने जिंद्गी को आप संभाल रहे हैं कहां इन सब गलत चक्करों में आप पर रहे हैं आप मार्केट में जी नहीं पाएंगे आपका मार्केट में रेपो खराब हो जागा बीमा भी आ करके आप उसको बोलिये जो जो आपको मना किया कि आप यहां से कुछ नहीं कर सकते मैं इस बाद टार्गेट फाइट करके बीदेश जा रहा हूं और दोस्तों चौबिस दो जर्वड़ी को ज्वाइन किया था 25 मार्च 2014 तक कंपनी का एक टार्गेट आया हुआ था सर जैसे नहीं बोले मैं वहां जाकर करके बता दिया और बोलने के बाद रात में सोचा मैं पंगा तो ले लिया सामने बाला बोला अगर आप कर विदेश चलेगा तो आधा मुझ छिला लेंगे अस्चर्जी तो तब हुगा जो उसी गुस्ता में अपना तो टार्गेट होई गया मे तृगेर मेरे तेम में फ्रेसर लेबल पर मेरे साथ छे लोगों ने टार्गेट हौई तो में यह और रेडिंशन भूलू में उस समय में टीपल आपर Сपूरे टिपले सबस्व एश बीन और पूरे टिपले से में अनिया का अटो आप बना और बेस्ट पर फसन बाराउ समखाएंगे डाइमंड पक्का बनना है और जब एक सिल्वर को बेल्ट मिला वो डाइमंड बना सर ने आज फिर डाइमंड पर बिल्ट पहना दिया आगे आपको बताएंगे नहीं 2018 समाप्त होगा 19 में क्या होगा ये तो आप लोग भी समझ सकते हैं समझ सकते हैं दोस्तों वाकई में पूरे हिंदुस्तान में एक बात वो इसे स्टेस से कमिटमेंट करता है कि सच में अगर आप सभी का साथ रहा हमारे मेंटर लोग का असिरवाद रहा तो सारे अपलाइन को छोड़ने के बाद इतिहास पर इतिहास अगर बनेगा तो अंजनी कुमार जाका बनेगा आप लोग के वज़ा से और पूरा हिंदुस्तान इस बात का गवाही देगा लेकिन आप लोग को मेरा साथ देना होगा आप लोग तयार हैं? वहाँ से आने के बाद जब टार्गेट फाइट कर गया जब नंबर वना हुआ उसके बाद लालच में आ गया टार्गेट फाइट होता चला गया काम होता चला गया 2014 और 2015 जबरदस्त काम हुआ अजीद जी ने अभी आपको आकर के बताया कि हम लोग साथ साथ थे और पीट भारी था अचानक कुछ हाथसा इस तरह का हुआ कि मेरा कई टोपाज और कई पर्ल सिस्टम को एक तरह से मानिये क्योंगे कुईट कर गया काम करना छोड़ दिये मैं बिल्कुल जीडो पे आ गया हलाकि आज पहली बार इस से बता रहा हमारे टीम में भी किसी को पता नहीं कि Emerald बनने के बाद मेरी टीम पूरी तरह टूट चुकी थी लेकिन फिर काम करने के सुरुबाद किया सरलों का आसिरबाद रहा सरलों मदद करते चले गए काम करने के सुरुबाद किया और इस 2018 में मैं आज डाइमंड बना हूँ कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं 2014 को जोईन किया कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारे नेटवर्क में आज हाफ दर्जन से जादा लोग डाइमंड बन चुके हैं चुकी फर्क तो तब परेगा जब सेंकर और डाइमंड का बिल्ट सरलों को पहनाना परेगा पहनाते पहनाते ठक जाएंगे कहां बिहार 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 और हम लोगे कितिहास बना के रख देंगे दोस्तों काम होना सुरू हो गया जब पहले ती माही में काम हुआ, मन का बिस्वास बरहा, साथ महीना इस सिस्टम में इमांदारी से काम किया, जहां मैं साथ साल LIC में अथक महीनत करने के बाद, मुस्किल से 50-60 महीने का कमाता था, दन्यवाद देता इस सिस्टम को, कि साथ महीना में उस इंकम को बिट कर, यह कि डॉक्टर साहब के बज़से मेरी पहचान मेरी सर्किल जो कुछ भी वहां से हुआ चुकि मंजूला मेडम ने कभी मुझे स्टाफ नहीं समझा एक छोटा भाई समझ करके मेरा साथ देते चला गए चले गए और उनके बज़से यहां तक है जो सर्किल मुझे मिला वहीं से म में आया जिस दिन वो कार मेरे घर में आई यकीन मानिये मुझे लगा मैं हेलिकॉप्टर पर्चेज कर लिया चुकि मेरे पिताजी पूरे जिंदगी वेगर मोटगाट के साइकल पर बेतित किये हमारे खांदान में कोई निया मोटर साइकल खड़दा नहीं था और अगर मे मेरे घर में दो कार हो गया दोस्तों लगबग 23 लाग कार 15 महिना के अंदर मेरे पड़िवार में आया मन का बिस्वास पूरा बदल गया काम करने के सुरुवात करी आज अगर बात करूं तो हिंदुस्तान में बहुत सारे जगा को तो गुमा ही गुमा दोस्तों बिदेस जाने का मौका ये थाइलेंड बेंकोक पटाया छोड़िये अभी हंकों कर बगा 2016 में सर लोगों ने ले गया था जिस होटल में सर लोगों ने रखा उस होटल में एक रात का किराया था 86,360 चार दिनों वहां रहने का मौका मिला जिंदगी लगी की लाजवाब हो गई आज हजारों का नेटवर्क है आज अगर इंकम की बात करूँ तो लाखों का इंकम है दोस्तों काम करने के साथ सुरुआत जब किया कोई फ़रक नहीं पड़ता आपके वह सिस्टम में इमादार हजार रुपया सोरी सर बारह हजार से कैपिंग शूट गया उसको पूरा नहीं कर पाया दुख इस बात का जरूर रहा लेकिन भरोसा करते दिलाते हैं दोस्तों चाहे वह कैपिंग एचेवर की बात हो ज्यादा डाइमन बनाने की बात हो कम दिनों में तरक्की लेने की बात कोई भी बात हो अगर सर लोग का आसिरवात के बल बना रहा है हर रिकर्ट पूरा होगा और आप सवी के घर में होगा इस बात की चिंदा नहीं करनी है जिन्दगी बहुत बत्तर थी क्या थे हम लोग आपको बताने की ज़ुरत नहीं लेकिन सच बताते हैं आज सेप सोप ऐ किसी अपर्चुनिटी मिली बिस्वास करिये वहां से उठा कर वहां तक इस अपर्चुनिटी के वज़ा से चला गया दोस्तों आज जिन्दगी में किसी चीज की कोई कमी नहीं कभी जो सपनों में सपना आया नहीं था कभी सोचा नहीं था जिन्दगी कहां तक चली कभी सोचा नहीं था हम लोग के घर के लिए बिदेश कभी मुझा फर्पुर्दर्भंगा या पतना हुआ करता था लेकिन आज बिदेश लगता जैसे कि दिल्ली फलाइट से आया है और कलकता है उस तरह से आज बिदेश हो चुका है आज पैसे की कोई दिक्कत नहीं, आज जिंदगी मस्त चल लाई, घर परिबारे के लोग में आखों में जबरदस चमक है, आज अपने इलाके में भी एक अच्छी पहचान है, यह सब कुछ अगर संभब हो पाया, सिर्फ और सिर्फ सेप सप ऐसी अपरचुनिटी और ऐसे दम सकत करने के बाद जब लोग ना बोलते थे, बुरा लगता था, दोस्तों इतना मेंट करने के बाद भी जब सफलता नहीं मिलती थी, तकलिफें होती थी, कभी-कभी काम करते नहीं भी करते थे, लेकिन हमारे अपलाइन हमें समय से अपर गाइड करते चले गए, सर ने सिस्टम में बने रहना, सिस्टम में सिस्टम के हिसाब से बने रहना, कभी अपना अखल मत लगाना, आज दुख के साथ कहना पर रहा, मैं भी दिमागदार आदमी था, जब तक समझदारी से काम किया, तरकी होती चली गई, एमरेल्ड बना, लेबल बदल गया, नेट बढ़क सरलों का दिमाग लगने लगा, आज तरकी पर तरकी होनी सुरू हो गई, आज रेकर्ट पर रेकर्ट बनता चला गया, तो मैं एक मैसेज इस्टेस से जरूर दूँगा, चुकि हम लोग अलग-अलग छेतर से अलग-अलग फिल्ड के होते, और हर आदमी अपने छेतर के, अ का नुकसान होगा, मैंने वैसा भुगता, और हम नहीं चाहते कि हमारे लोग वैसा भुगते, इसलिए हमने तो दिमाग लगाना बंद कर दिया, अब सिर्फ एक दिमाग लगता, और वो होता सिस्टम और अपलाइन का, लगातार संड़े का सेमिनार, फ्राइडे का इस समझ में भी नहीं आया, इस सिस्टम में मैंने दो ही बासी का, कि जो भी जोईन करने के बाद केबल दो काम करेगा, एक लगातार संड़े का सेमिनार और फ्राइडे की टेनिंग, और जिंदगी में एक बार किसी डाइमेंड को अपने आँखों से बनते हैं, अगर कोई बाद डाइमेंडशिप और दिसा अपने टीम को कराते चले जाएए, केबल दिसा और डाइमेंडशिप कराते चले जाएए, संड़े फ्राइड लगातार करते चले जाएए, आप आज आपकी स्थिति क्या है, कोई फरक नहीं परता, लेकिन आने बाले तीन साल बाद, ये स स्टेच आपका इंतजार कर रहा होगा, आज आपकी जगह जहां मिली हो, आज कहीं भी आप बैटे हो, किसी जगह पर हो, तेंकियो, आज इस हौल में किसी भी कोना में आप बैटे हो, कोई फरक नहीं परता, लेकिन वाकई में अगर आपके वल ये दो काम करते चले चले कि हमने भी राके सर का डाइमंड सिफ देखा था, जोईन करने के बाद हमारे अपलाइन लोगों ने जब रस्ती पकरके सूर सदन में सर का डाइमंड सिफ हुआ था, और सर तो हाइट हो गया, दिल फार करके बाहर निकल गए, आख फटी तो फटी ही रह गई, और उसी दिन लगा, कि यार अगर इस तरह का डाइमंड सिफ होता, ऐसा जिन्दगी अगर मिलता, तो एक बाद डाइमंड बनना जरूर चाहिए, और उसी दिन कसम खा लिया था, कि डाइमंड बनेंगे, और वो दिन था, 7 मर्च 2014, 7 मर्च 2014, उसके बाद दिसा गया, सिस्टम के हिसाब से चलता चला गया, दोस्तों, सिस्टम के हिसाब से चलना परेगा, यदि आप सिस्टम के हिसाब से चलते चले जाएंगे, वाकरी में जिन्दगी लाजवाब हो जाएगी, बाकि आज हमें बताना कुछ नहीं, आज बताने के लिए तो हमारे गुरू लोग यहां बैटे हुए हैं, आज हमें भी कुछ सीखना है, लेकिन एक बाज जो मैंने सिस्टम और अपने अपलाइन से सीखा, मैं इस स्टेस से जरूर बताऊं, अगर परमीशन हो सर्थ 2 मिनट, मैंने ये सीखा कि दोस्तों, बदलते वक्त का हिसाब से, यदि आप अपने आप में बदलाव नहीं लेंगे, या तो मिट जाएंगे, या बिक जाएंगे, जैसे एक जवाना, HMT घरी, LML भेस्पा, राजदूत मोटर साइकिल, एमबेस्डर कार, नोखिया मोवाइल, कोड़क रील, एक वक्त था पुरे दुनिया पर इस सबका अपना एक अलग प्रभाव था, था या नहीं आज है क्या, आज यदि कोई आपके यहां राजदू से आगा, तो बोलिएगा कि या रहे इतना गरीबाद में, आज भी यह बाइक राजदू से चलता, जवाना तेजी से बदलता चला गया, उन्होंने अपने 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 अप्डेट नहीं किया, मिट गए या गया, दोस्तों आज वफध बदल रहा, ज़िए इस बदलते वक्त के हिसाब से, चाहिज हौल यह बेटए हर सक्स, आप कोई भी काम करते हों, सरकारी नौक्री करते हो, प्राइबट नौक्री करते हो, दुकांदार हो, बिजनेस्मेन हो, स्टुडेंट्स हो, हाउस वाइब कोई फ़र्क नहीं पड़ता अपने सारे काम को करने के साथ साथ केवल इसमें बने रहने का टिके रहने का एक निर्ने जब लिये हैं तो चार साल कसम खा लिजिए चाहां इस्थिती जो भी हो चार साल सिस्टम को कुट करेंगे नहीं और यदि आप चार साल सिस्टम में केवल टिक गए, डाइमंड बनना आप बच्चों का खेला, सच में, आप रोक नहीं सकते, डाइमंड तो सिस्टम आपको बनाती, नेटवर्क आपको बनाता, डाइमंड तो आप पका बन सकते हैं, क्या आपने आपको बदलने को तयार हैं, तयार हैं, तो यदि आप अपने आपको अपर्चुनिटी मुझे मेरे जिंदगी में आया यह अपर्चुनिटी मुझे मिली दोस्तों जहां मैं मेरा एक बच्पन से सौक था चुकि हर छोटे बच्चों उम्र में सौक होता तो मैं हाथ में धागा बांध के चलता कुछ बड़ा हुआ तो मेला में पिताजीक से भी आती तो एक लाग तीस हाजार उपय की है डियू टू सेप सौप डियू टू सेप सौप अंगठी जहां इस्टिल का हुआ करता बांकि आप लोग समझदार हैं समझी सकते होंगे हॉल मार्क से नीचे का कोई बात होता नहीं अगर आज गला में एक चैन भी वो भी डेला से उपर का हुआ करता आज मोबाइल फोन भी जहां 4500 के मोबाइल फोन से पूरी जबानी लगी कट जाएगा लेकिन आज अगर अपने पास मोबाइल फोन भी है तो दुनिया के सबसे महंगा ब्रांड और अब तक मार्केट में जो सबसे महंगा उपलब्ध वही उसी फोन क का इस्तेमाल करता हूँ सेपसोप के वज़ा से और दंदार अपलाइन की वज़ा से एक जबाना था जहां मेरे पास घरी हमटी बाबुजी जिस घरी को चला चला के पुराना कर दिये थे हमारे हाथ में कम और गनेस चौकपर में गनेस वाच को था वहाँ ज़ादा रहती थ दोस्तों 1,440,600 राडो कंपनी की घरी यह दो मिनट समय ज़्यादा नहीं बताती यह भी समय उतना ही बताती लेकिन एक वोगहरी होता जो केबल समय बताता था और आज इस कलाई में जो घरी है यह घरी नहीं यह मेरा समय बता रहा यह फर्क सबके वज़ा से मिला इस अपर परिवर्तन चाहते दोस्तों आज आप कहां है इस बात से कोई फड़क नहीं परेगा लेकिन आने वाले तीन से चार साल बाद आपके जिंद्गी एक आम से खास बन जाएगी आपके वल सिस्टम का हाथ मजबूती से पकर रहिएगा सेपसो पर विश्वास करिए और अपने अ लोहा नहीं उरसकता एक सक्स को अपने आप खरो साता लोहा उरह उरह या नहीं कोई फड़क नहीं परता है जिस समाज में आप रहते जिस परिवयसCome कर सकते हैं कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वक्त बहुत कम है और सीखना बहुत कुछ है आज हमारे दमदार गुरू यहां बैटे हैं वाकर में आज का दिन हम सभी के जिन्दगी कायति आज इक दिन होगा एक बात तो मैं इसे स्ट्रेस ते जोड़ कमिट्मेंट करूँगा कि आज यदि आप तनमन से इस हौल में बैटे हैं तो आज जहां भी जगा मैला कसम खाना है कि डाइमन्ड तो पक्का बनना है और चार स कि बात मांगूंगा कि सर और उपर वाल एक खुदा है परमेस्वर है भगवान जिस वी रूप में आप उनको मांते कि सच में यदि आप मेरे काम से प्रसन हैं और आप हमको कुछ देना चाहते हमारे जिन्दगी में बड़ा बदलाब चाहते हमें भी यहां से वहां तक जो सुमेद के साथ मैं आज अपनी बानी को पिराम दूँगा थैंक यू दोस्तों विस्यों देश्ट एंड गोड़ सक्से थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू हुआ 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 है